हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Ankushacademy में स्वागत है और मैं प्रियंका। आज का जो क्लास है ये jharkhand CGL का PRACTICE SET-10 है, 9 तक हो चुका है। जो लोग नहीं देखे आप मेरे चैनल पे जाइए और उसको देखिए। आप सारा प्रैक्टिस सेट को एक से दो बार देखिए, सारे क्वेश्चन को अच्छे से रट जाइए, क्योंकि यही सब क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछा जाएगा। और थोड़ा सा ज़्यादा आप करंट पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इसमें जी, जी एस में इसमें जो सामान्य अध्ययन है उसमें स-, current affairs से 8 से 10 क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप current affairs और साथ में jharkhand current affairs को थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा, क्योंकि उससे क्वेश्चन दोनों अगर मिला के देखिएगा तो 10 से 12 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो उस पर थोड़ा सा आपको अच्छे से पढ़ना है और अच्छे से तैयारी कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, इसमें मलेशिया होगा, यहाँ पे लिख, लिखा गया है मलेशिया। तो मलेशिया की राजधानी कहाँ पे है? तो म-, मलेशिया की जो राजधानी है वो कुआलालंपुर है। तो 1 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। और मलेशिया की मुद्रा क्या कहलाती है? रिंगित। क्या कहलाती है? रिंगित। कोई भी देश की राजधानी और मुद्रा और सांसद को जरूर याद कर लीजिएगा। ऐसे तो सारे, सारे कंट्री का याद करना पॉसिबल नहीं है, पर गिने चुने देशों का आप याद कर लीजिएगा, जैसे भारत के पड़ोसी देश, जैसे फिर अमेरिका, कनाडा, इस सब का याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 2, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो किस देश के साथ है? बांग्लादेश के साथ। भारत का जो सबसे लंबा अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगता है वो बांग्लादेश के साथ लगता है। बांग्लादेश के साथ 4096 किलोमीटर अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगता है। अगर पूछा जाए भारत का सबसे छोटा अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगता है, तो वो अफगानिस्तान के साथ लगता है। इस चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 3, किस पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार रखा गया है? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार रखा गया। ये पिछली बार चेंज किया गया है। तो 3 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 4, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हाल ही में किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान नगदम पेलगी खेरलो से सम्मानित किया गया है? तो किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? भूटान का। तो 4 का जो आंसर होगा वो बी। और भूटान की राजधानी क्या होती है? थिम्पू। क्वेश्चन नंबर 5, बाढ़चिती लिपि का विकास लोको बोदरा ने किस भाषा से किया था? तो किस भाषा से किया था? हो भाषा से। तो फाइव का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बारह जनवरी 2022 को मनाए गए राष्ट्रीय युवा दिवस के इस वर्ष का थीम क्या था? तो इस बार जो 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया गया उसका थीम क्या था? तो it's all in the mind. तो ऑप्शन, तो इसका जो आंसर होगा वो C, it's all in the mind. हाँ। और राष्ट्रीय युवा दिवस ये स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर मनाया जाता है। तो सिक्स का answer C. Question question number seven, Geet Govind के रचयिता कौन है? तो गीत गोविंद के जो रचयिता है वो कौन है? जयदेव। तो सेवन का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से किसने दीन ए इलाही आरंभ किया था? दीन ए इलाही ये किसने आरंभ किया था? तो अकबर के द्वारा शुरुआत किया गया था। तो एट का जो आंसर होगा वो सी, और इसकी शुरुआत पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में की गई थी। Question number nine, number nine, भारतीय अशांति का जनक किसे समझा जाता है? या फिर क्वेश्चन रहेगा भारतीय अशांति का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय अशांति का जो जनक है वो बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है। और बाल गंगाधर तिलक को ये किसने कहा था? तो वैलेंटाइन सिरोल ने कहा था। तो नाइन का जो आंसर है वो D. Question number ten, Lord Curzon के वाइसराय होने के दौरान निम्न में से कौन सी घटना नहीं घटी थी? तो लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में ही बंगाल का विभाजन हुआ। ऑप्शन बी पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई। द्वितीय दिल्ली दरबार हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन ये नहीं हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में हुआ था अठारह सौ पचासी ईस्वी में। तो टेन का जो आंसर होगा वो D. Question number eleven, Mahatma Gandhi के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो इसमें कौन सा महात्मा गांधी के बारे में सही नहीं है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन सी, गांधी जी ने राजनीति को धर्म से पूरी तरह अलग रखने की वकालत की, ये गलत है। वे अहिंसा में विश्वास करते थे और वो राजनीति को धर्म के दायरे में ही रखकर करना चाहते थे। तो एलेवन का जो आंसर है वो सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारतीय वोकल म्यूजिक का प्राचीन रूप है, तो वो कौन सा प्राचीन रूप है? ध्रुपद।
तो ट्वेल्व का answer C. Question number thirteen, Bharat के किस राज्य में सबसे लंबी मुख्य भूमि तटरेखा है? तो वो किस राज्य का है? गुजरात का। गुजरात का जो सबसे लंबी तट सीमा रेखा वो गुजरात का है। इसकी लंबाई 1214 किलोमीटर है। तो थर्टीन का answer B. Question number fourteen, पर्वतीय स्लोपों पर मृदा अपरदन को किस प्रकार नियंत्रित किया जा सकता है? तो पर्वतीय क्षेत्रों में मृदा को, मृदा अपरदन को समुच्च रेखी जुताई करके नियंत्रण किया जा सकता है। वहाँ की जो पर्वतीय ढलानों पर होता है वहाँ सीढ़ी नुमा खेत बनाकर समोच्च रेखी जुताई करके मृदा अपरदन को रोका जाता है। तो फोर्टीन का answer D. Question number fifteen, question number fifteen, Gahirmatha अभ्यारण्य ओडिशा में डैश के लिए एकमात्र अभ्यारण्य है। तो ये किसके लिए है? तो कछुए के लिए है। तो फिफ्टीन का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारत में गेहूं का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। तो भारत में सबसे अधिक गेहूं किस राज्य में होता है? तो उत्तर प्रदेश में। तो सिक्सटीन का जो आंसर है वो बी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अम्ल वर्षा के सौंदर्य में इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो सारे ऑप्शन को अच्छे से पढ़िए। इनके जल का पीएच मान 5.7 से कम होता है, ये सही है। ऑप्शन बी, यह वायुमंडल में सल्फ्यूरिक अम्ल या नाइट्रिक अम्ल की उपस्थिति के कारण उत्पन्न होती है। ऑप्शन सी, अधिकतम अम्ल सशक्त कार्बनिक अम्ल के कारण बनता है, ये गलत है। तो इसमें गलत है ऑप्शन सी। तो सेवनटीन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर एटीन, कोयले से वाणिज्य रूप में पैदा होने वाली ऊर्जा को कहते हैं। तो कौन सा ऊर्जा कहते हैं? ताप ऊर्जा। तो एटीन का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जो खर्चा कर दिया गया हो और वसूल ना हो सके उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? निगमन लागत। तो नाइनटीन का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अंतिम उपाय का ऋणदाता कौन है? तो ये कौन सा है? भारतीय रिजर्व बैंक। तो ट्वेंटी का जो आंसर होगा वो डी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है? तो सेवा क्षेत्र किसको कहा जाता है? तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहा जाता है। तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत यातायात, व्यापार, संस्कृति, लोक प्रशासन, मनोरंजन इत्यादि होता है। जिससे हम सेवा लेते हैं उसको हम तृतीय क्षेत्र कहते हैं। तो ट्वेंटी वन का answer C. Question number twenty two, योजना आयोग की जगह नीति आयोग बनाया गया, नीति का पूर्ण रूप क्या है? तो आप इसको जानते ही होंगे, नीति आयोग कब गठन किया गया था? तो एक जनवरी 2015 को इसका गठन किया गया। और इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है national institute for transforming India. तो 22 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 23, भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। तो 23 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। और पूरी तरह से संविधान कब लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को। Question number 24, question number 24, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र को सुनिश्चित किया गया है? तो ये किसमें किया गया है? राज्य नीति निदेशक सिद्धांत में। तो 24 का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 25, भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? इसकी जो अध्यक्षता है वो लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। और सांसद का जो संयुक्त बैठक है वो राष्ट्रपति बुलाते हैं और इसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। और, और भारतीय संविधान का जो संयुक्त सत्र की अध्यक्षता वो किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो अनुच्छेद 108 में दिया गया है। तो 25 का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 26, पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधित्व पंचायत सेवक करते हैं। तो 26 का जो आंसर है वो बी है। 26 का जो आंसर होगा वो बी, पंचायत सेवक करता है। Question number 27, public service ethics के लेखक हैं। तो इसके लेखक कौन है? प्रभात कुमार। और ये जो प्रभात कुमार हैं वो jharkhand के पहले राज्यपाल थे, इस चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 28, 2021 में डीआरडीओ और भारतीय वायुसेना ने संयुक्त रूप से किस शहर में स्वदेशी रूप से विकसित स्मार्ट एंटी एयरफील्ड हथियार के दो उड़ान परीक्षण किए? तो ये कहाँ से किए गए थे? जैसलमेर से। तो 28 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 29, जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत कब हुई? तो इस योजना की शुरुआत 1 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को हुई। तो 29 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 30, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें कौन सा कथन असत्य है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन है jharkhand के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री मधु कोड़ा थे, ये सही है। अर्जुन मुंडा एवं शिबू सोरेन jharkhand के तीन बार मुख्यमंत्री बने हैं, ये भी सही है। जोबा मांझी jharkhand की प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री थी, ये भी सही है। ऑप्शन डी इंदर सिंह नामधारी को प्रथम बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ये गलत है। प्रथम बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक पुरस्कार विशेषर खां को दिया गया था। किसको दिया गया था? विशेषर खां को। इस चीज को याद रखिएगा। तो थर्टी का जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number thirty one, बर्फ को बुरादे में पैक क्यों किया जाता है? तो बर्फ को उष्मा, जो बुरादा है वो उष्मा का कुचालक होता है, तो वायुमंडल उष्मा से इसको बचाता है, इसलिए बुरादे में पैक किया जाता है। तो थर्टी वन का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, मरीचिका एक उदाहरण है। तो ये किसका उदाहरण है? प्रकाश के अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ये बनता है। तो थर्टी टू का answer C. Question number thirty three, सूर्य की किरणें किस प्रक्रिया द्वारा पृथ्वी पर पहुंचती है? तो किस प्रक्रिया द्वारा पहुंचती है? विकिरण प्रक्रिया द्वारा। तो थर्टी थ्री का जो आंसर होगा वो A. Question number thirty four, गुरुत्वाकर्षण नियम की परिभाषा किसने दी थी? तो गुरुत्वाकर्षण की परिभाषा का नियम न्यूटन ने दी थी। तो थर्टी फोर का जो आंसर होगा वो A. Question number thirty five, fountain pen किस सिद्धांत पर काम करता है? तो ये पेन केशिका क्रिया के सिद्धांत पर काम करता है। तो थर्टी फाइव का answer B. Question number thirty six, विद्युत शक्ति की इकाई क्या है? तो विद्युत शक्ति की इकाई वॉट है। तो थर्टी सिक्स का answer B. Question number thirty seven, Einstein के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध को किस समीकरण द्वारा व्यक्त किया जाता है? तो इसके द्वारा जो समीकरण दिया गया है वो है E बराबर एम सी स्क्वायर। तो थर्टी सेवन का जो आंसर होगा वो बी, और E बराबर एनर्जी एम।
यहाँ ई एनर्जी डिनोट करता है, एम द्रव्यमान को डिनोट करता है और सी प्रकाश की चाल को डिनोट करता है। तो थर्टी सेवन का answer B. Question number thirty eight, निम्नलिखित में से कौन कुचालक नहीं है? तो इसमें कौन सा कुचालक नहीं है? तो पारा कुचालक नहीं है। तो थर्टी एट का answer C. Question number thirty nine, निम्न में से कौन सा लौह अयस्क है? तो इसमें कौन सा लौह अयस्क है? हेमेटाइट। तो थर्टी नाइन का जो आंसर होगा वो B. Question number forty number forty, निम्नलिखित में से क्या जल की अस्थायी कठोरता का कारण है? तो क्या कारण है जल की अस्थायी कठोरता का कारण? तो कैल्शियम सल्फेट। तो फोर्टी का जो आंसर होगा वो C. Question number forty one, dash का तार इस्पात के तार से अधिक प्रबल होता है। तो किसका तार इस्पात के तार से अधिक प्रबल होता है? तो नायलॉन। तो फोर्टी वन का जो आंसर होगा वो डी। और ये जो नायलॉन है एक कृत्रिम बहुलक है और इसका जो उपयोग होता है वो वर्दी में होता है, पैराशूट में होता है, ये सब में इसका प्रयोग होता है। तो फोर्टी वन का आंसर है D. Question number question number forty two, निम्नलिखित में से कौन सिरके का प्रमुख घटक है? तो सिरके का प्रमुख घटक कौन सा है? Acetic acid. तो फोर्टी टू का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? तो लार में जो एंजाइम पाया जाता है वो टाइलिन पाया जाता है। तो फोर्टी थ्री का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन निम्नलिखित में से किस एक जीव में पसलियों की संख्या सबसे अधिक है? तो किस जीव में पसलियों की संख्या अधिक है? तो सांप में। तो फोर्टी फोर का जो आंसर है वो बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्न में से किसको हृदय का प्रारंभिक पेसमेकर कहा जाता है? तो किसको कहा जाता है? एस ए नोड को। तो फोर्टी फाइव का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, पक्षियों के वैज्ञानिक अध्ययन को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? पक्षियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। तो फोर्टी सिक्स का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर तो फोर्टी सिक्स का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, जीवन का ब्लू प्रिंट है। तो जीवन का ब्लू प्रिंट कौन सा है? तो डीएनए। डीएनए को जीवन का ब्लू प्रिंट कहा जाता है। तो फोर्टी सेवन का answer A. Question number forty eight, निम्नलिखित जोड़ों में से किसका मेल सही बैठा है? तो किसका मेल सही बैठा है? ये जो मलेरिया है वो क्लोरोक्विन, ये सही है। तो फोर्टी एट का जो आंसर होगा वो सी।
होगा वो सी। और ये मलेरिया मच्छर द्वारा फैलता है और इसके उपचार को क्या कहते हैं? क्लोरोक्वीन। तो 48 का आंसर सी। क्वेश्चन नंबर 49, लोकप्रिय पेय कॉफ़ी पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तो ये जो कॉफ़ी प्राप्त होता है वे बीज से प्राप्त होता है। तो 49 का जो आंसर है वो डी। क्वेश्चन नंबर 50, निम्नलिखित में से क्या गैर जैव निम्नीकरणीय अपशिष्ट है? तो वो कौन सा है? प्लास्टिक। अगर ऑप्शन के अनुसार देखें तो ये प्लास्टिक। तो 50 का जो आंसर है वो सी। इसमें जो भी साइंस का क्वेश्चन है वो मेरा जो साइंस का सेट चल रहा है, जो लोग नहीं देखे हैं वो मेरे चैनल पे जाइए, उसमें स्पीडी साइंस का प्रैक्टिस सेट कराया जा रहा है, उससे सारे क्वेश्चन मिल गए हैं। आप उस क्वेश्चन को ज़रूर देखिएगा। इसमें जितने साइंस के क्वेश्चन थे सारा क्वेश्चन स्पीडी से, स्पीडी साइंस बुक से लिया गया है। तो आप मेरे चैनल पे साइंस का जो क्विज है उसको एक बार ज़रूर जाके देखिएगा। कंप्यूटर से क्वेश्चन नंबर 91, यदि आप अपने पीसी की कार्य क्षमता को बेहतर करना चाहते हैं तो आपको निम्नलिखित को अपग्रेड करना होगा। तो किसको अपग्रेड करना होगा? सीपीयू को अपग्रेड करना होगा। सीपीयू आपका जितनी तेज़ी से काम करेगा उतना ही पीसी का कार्य क्षमता अच्छी होगी। तो 91 का आंसर 1। क्वेश्चन नंबर 92, कंप्यूटर के हर प्रमुख हिस्से से जुड़े एकीकृत सर्किट को डैश कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? मदरबोर्ड कहा जाता है। तो 92 का आंसर ए। क्वेश्चन नंबर 93, बैंकिंग क्षेत्र में अधिक संख्या में चेकों को तेज निस्तारण के लिए निम्नलिखित में से कौन प्रयुक्त होता है? तो कौन प्रयुक्त होता है? एम, एम आई सी आर। तो 93 का जो आंसर होगा वो सी। और तो एम आई सी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर, अ, रिकॉग्निशन। तो 93 का आंसर सी। क्वेश्चन नंबर 94, एक H D M I type एक कनेक्टर में कितने पिन होते हैं? तो कितने पिन होते हैं? 19 पिन होते हैं। तो 94 का आंसर बी। क्वेश्चन नंबर 95, निम्नलिखित में से कौन सा डीवीडी का पूरा नाम है? तो डीवी, डीवीडी का पूरा नाम क्या है? डिजिटल बहुमुखी डिस्क, या फिर इसको डिज-, डिजिटल वीडियो डिस्क के रूप में भी जाना जाता है। तो 95 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 96, इनमें से कौन एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण नहीं है? तो इसमें कौन सा मोबाइल ऑपरेटिंग का उदाहरण नहीं है? फेडोरा। तो 96 का जो आंसर होगा वो सी। ये जो फेडोरा है वो कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम है।
मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बल्कि ये कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम है। क्वेश्चन नंबर 97, डैश भाषा एक उच्च स्तरीय भाषा नहीं है। तो इसमें कौन सा एक उच्च स्तरीय भाषा नहीं है? असेंबली। तो 97 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी। असेंबली भाषा को सिंबल भाषा भी कहा जाता है, इस चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 91, जावा को किस कंपनी ने विकसित किया था? तो ये जावा है उसको सन कंपनी ने विकसित किया था। तो 98 का जो आंसर होगा वो B. Question number 99, question number 99, 10 lakh एक मिलियन बाइट लगभग होती है। तो लगभग कितनी होती है? एक मेगाबाइट के बराबर होती है। तो एक बाइट बराबर कितना होता है? दस से चौबीस किलो बाइट। तो 99 का जो आंसर है वो सी। क्वेश्चन नंबर 100, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग पूरे शहर के कंप्यूटरों को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है? तो किसका प्रयोग किया जाता है? वान का। तो नाइन हंड्रेड का जो आंसर होगा वो B. Question number 101, encrypted data को वापस उसके मूल रूप में बदलने के लिए उपयोग की जाने वाली तकनीक को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? डिस्क्रिप्शन। तो 101 का जो आंसर होगा वो A. Question number 102, Google Chrome में नए टैब को खोलने के लिए हम डैश दबाते हैं। तो क्या दबाते हैं? कंट्रोल प्लस टी। तो 102 का answer A. Question number 103, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें आपको कौन सा कथन गलत है वो आपको बताना है। तो गूगल एक खोज इंजन है जो मूल रूप से लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन द्वारा विकसित किया गया है, ये सही है। दूसरा, बिंग माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित इंक वेब ब्राउजर है, ये गलत है। तो 103 का जो आंसर होगा वो क्या होगा? D. Question number 104, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो इसमें कौन सा कथन गलत है वो आपको देखना है। तो ये जो ईमेल के संबंध में बीसीसी का संक्षिप्त ब्लैक कार्बन कॉपी होता है, ये गलत है, क्योंकि यहाँ पे बीसीसी का, क्योंकि यहाँ पे जो बीसीसी का होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है, यहाँ ब्लैक नहीं होगा, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। तो 104 का जो आंसर है वो क्या होगा? B. Question number 105, mobile के जरिए धनराशि के अंतरण को क्या कहते हैं? तो उसको क्या कहते हैं? आईएमपीएस। तो 105 का जो आंसर होगा वो सी है। और इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो 22 नवंबर 2010 को इसकी शुरुआत की गई थी। Question number 106, URL W W W dot में एच टी टी पी होता है, तो ये क्या होता है? तो ये प्रोटोकॉल होता है। तो 96 का जो आंसर है वो क्या होगा? C. Question number 107, निम्न में से डी बी एम एस की पहचान करें। तो इसमें कौन सी डी बी एम एस है? तो एम एस एक्सेस है। तो 107 का जो आंसर होगा वो बी है। क्वेश्चन नंबर 108, यदि आपका कंप्यूटर स्वतः रिबूट करता है तो संभावना है कि इसमें, तो इसमें क्या है? वायरस है, वायरस है। क्योंकि अगर बार बार आपका कंप्यूटर हैंग हो जाता है और धीरा, धीमा कार्य करता है तो वह स्वतः रिबूट करता है। तो इस, इस 108 का जो आंसर होगा वो ए। क्वेश्चन नंबर 109, माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विंडोज़ की निम्नलिखित संस्करणों में से कौन सा संस्करण जारी नहीं किया गया है? तो अगर आप इसको ऑप्शन के अनुसार देखेंगे तो विंडोज़ 9 ये अभी संस्करण जारी नहीं हुआ है। तो 109 का जो आंसर होगा वो सी। क्वेश्चन नंबर 110, तत्काल मैसेजिंग एप्लीकेशन जो कि विंडोज़ ओएस में आता है उसे क्या कहा जाता है? तो विंडोज़ मैसेंजर कहा जाता है। तो 110 का आंसर ए। अब इसी में jharkhand का question, question number, question number 111, Jharkhand में कौन सा अरण्य प्रभाग का बृहत्तम संरक्षित अरण्य क्षेत्र है? तो वो कौन सा है? सारंडा। और ये जो सारंडा है वो किस जिले में है? तो jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले में स्थित है। तो 111 का answer B. Question number 112, Jharkhand में निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर बेंटोनाइट भंडार है? तो ये कहाँ पे है? तो साहिबगंज में। तो 112 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 113, उद्योग खान व भूविज्ञान विभाग के अनुसार jharkhand किस खनिज का एकमात्र उत्पादक है? ये क्वेश्चन पिछले बार jssc exam में पूछा गया था। तो प्राइम कोकिंग कोल का एकमात्र उत्पादक है। तो 113 का जो आंसर होगा वो D. Question number 114, Singhbhum thrust zone नामक विख्यात एक सौ सड़सठ किलोमीटर के आकार के महत्वपूर्ण खनिजों का भंडार गृह निम्न में से प्रगमन करता है, तो वो कौन सा है? पूर्वी सिंहभूम भी है, सरायकेला खरसावां भी है, पश्चिमी सिंहभूम भी है। तो इसका जो आंसर होगा 114 का वो डी। क्वेश्चन नंबर 115, jharkhand में निम्न में से कौन सा झरना गौतम धारा झरना के रूप में भी जाना जाता है? तो कौन सा झरना को जाना जाता है? जोहाना फॉल। तो 115 का जो आंसर होगा वो डी होगा। और ये किस नदी पर स्थित, किस नदी पर है? तो ये राढ़ू नदी पर स्थित है। और ये कहाँ पे है? तो ये रांची जिले में है, इस चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर, कौन युग्म सही नहीं है? तो इसमें कौन सा सही नहीं है वो आपको बताना है। तो गौतम फेरे एलॉय लिमिटेड ये रामगढ़ में है, ये सही है। बिहार स्पंज आयरन ये चांडिल में है, ये भी सही है। जस्ता गलन केंद्र टुंडू, ये टुंडू में है, ये भी सही। Option D Hyderabad industries limited पूर्वी सिंहभूम में है, ये गलत है। ये कहाँ पे है? हैदराबाद इंडस्ट्रीज लिमिटेड ये देवघर में है। तो 116 का जो आंसर होगा वो D. Question number 117, Amrit mission Jharkhand के किस जिले से संबंधित नहीं है? तो ये जो अमृत मिशन है वो jharkhand के किस जिले से संबंधित नहीं है? तो दुमका से। तो वन हंड्रेड हंड्रेड सेवेंटीन का जो आंसर होगा वो डी। अमृत मिशन में jharkhand के सात शहर को शामिल किया गया है। कौन कौन सा? तो रांची, धनबाद, देवघर, गिरिडीह, आदित्यपुर, चास और हजारीबाग है। तो इसमें दुमका नहीं है। अब क्वेश्चन नंबर 118, रविंद्रनाथ टैगोर के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें कौन सा कथन असत्य है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन ए, इन्होंने उच्च शिक्षा संत कोलंबा महाविद्यालय से प्राप्त की थी, ये सही है। ऑप्शन बी, इनका jharkhand से गहरा संबंध था, गीतांजलि की कुछ अध्यायों की रचना इन्होंने रांची में की थी, ये गलत है। तो 118 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 100, क्वेश्चन नंबर 119, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान हजारीबाग के किस नेता को छात्रों ने पुलिस हिरासत से छुड़ा लिया था? तो किसको छुड़ाया था? सरस्वती देवी को। तो 119 का जो आंसर होगा वो बी।
क्वेश्चन नंबर 120, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें आपको असत्य कथन बताना है। तो ऑप्शन ए, jharkhand राज्य निर्माण के समय jharkhand के राष्ट्रपति के आर नारायण तथा प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे, ये सही है। jharkhand राज्य निर्माण के समय बिहार के मुख्यमंत्री राबड़ी देवी थी, ये भी सही है। ऑप्शन सी, 15 नवंबर 2000 को jharkhand भारत के 28वें राज्य के रूप में अस्तित्व में आया, ये तीनों ऑप्शन सही है। तो इसमें गलत कौन सा हो सकता है? डी, jharkhand तिलका मांझी के जन्म दिवस के दिन अस्तित्व में आया, ये गलत है, बल्कि किसके जन्मदिन के अस्तित्व में? तो बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा के जन्मदिन के अवसर पर jharkhand अस्तित्व में आया। तो 120 का जो आंसर होगा वो डी। क्वेश्चन नंबर 121, बृहतवंशी जरासंध अपने शत्रुओं को बंदी बनाकर कहाँ के जंगलों में छोड़ देता था? तो jharkhand के जंगलों में छोड़ देता था। तो 121 का आंसर सी। क्वेश्चन नंबर 122, तिलका आंदोलन की अवधि थी। तो तिलका आंदोलन की जो अवधि थी 1783 से 1785 और इसके जो नेतृत्वकर्ता थे वो तिलका मांझी थे। और तिलका मांझी को 1785 में भागलपुर में बरगद के वृक्ष पर लटकाकर फांसी दी गई थी। अब क्वेश्चन नंबर 123, हो विद्रोह कब और कहाँ हुआ था? तो हो विद्रोह 1820-21 ईस्वी में सिंहभूम में हुआ था। तो 123 का answer C. Question number 124, Adivasi Mahasabha का गठन कब हुआ? तो आदिवासी महासभा का गठन 1938 ईस्वी में हुआ और इसके जो प्रथम अध्यक्ष थे वो कौन थे? थियोडोर सोरेन। तो 124 का जो आंसर होगा वो ए, सर 124 का ए। क्वेश्चन नंबर 125, क्वेश्चन नंबर 125, उन्नीस सौ बावन ईस्वी की एकीकृत बिहार विधानसभा चुनाव में jharkhand पार्टी को कितने सीटें प्राप्त हुई थी? तो कितने सीटें प्राप्त हुई थी? 32 सीटें। तो 125 का जो आंसर होगा वो सी। और इस पार्टी का जो चुनाव चिन्ह था वो क्या था? मुर्गा था। तो 125 का answer C. Question number 126, Chota Nagpur शैली की कला को किस प्रसिद्ध कलाकार द्वारा प्रोत्साहित किया गया था? तो किसके द्वारा किया गया था? हरेन ठाकुर।
तो 126 का answer A. Question number 127, कौन सा मंदिर भूमि और धरती के जनजाति देवता को समर्पित है? तो ये कौन सा? भूपोर मंदिर। और ये मंदिर कहाँ पे है? तो धनबाद में है। तो 127 का answer B. Question number 128, Jharkhand धातु कार्य करने वाले श्रमिकों के लिए प्रसिद्ध है, जो शानदार डिजाइनों के सुंदर चौड़े कंगन बनाते हैं, जिन्हें डैश कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है? तो सुंदर चौड़े कंगन को चूर कहा जाता है। तो 128 का answer A. Question number 129, Oraon गांव का प्रधान मुखिया कौन होता है? तो उरांव गांव का प्रधान या फिर मुखिया मोहतो कहलाता है। तो 129 का answer C. Question number 130, हो जनजाति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो ऑप्शन ए, भाषा की दृष्टि से ही कैलोरियन समूह में आते हैं, ये सही है। इनकी भाषा को मुंडारी आस्ट्रिक परिवार की है, ऑप्शन बी भी सही है। इस जनजाति ने अपनी एक लिपि वारड चीती बनाई है, ये भी सही है। इनका मुख्य निवास स्थान पलामू है, तो ये गलत है। तो इसमें जो गलत है वो ऑप्शन डी गलत है। इनका जो मुख्य निवास स्थान है वो कोल्हान क्षेत्र है। कौन सा? कोल्हान। तो 130 का answer D. Question number 131, Chero जनजाति के विवाह के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें सारे ऑप्शन को अच्छे से पढ़िए। ऑप्शन ए, इसमें विवाह की दो विधियां प्रचलित हैं, ढोला और चढ़ा, ये सही है। ऑप्शन बी, वधु मूल्य को इसमें दस्तूरी झांपी कहा जाता है, ऑप्शन बी भी सही है। ऑप्शन सी, चेरो विवाह बिल्कुल हिंदू विवाह की तरह होता है, ऑप्शन सी। इसमें तीनों ऑप्शन सही है, तो इसका जो आंसर होगा वो डी। Question number 132, बथुड़ी जनजाति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन ए, ये मुख्यतः ढालभूम, पूर्वी सिंहभूम के पहाड़ी श्रृंखलाओं और स्वर्ण रेखा नदी के तट पर बसे हुए हैं, ऑप्शन ए सही है। ऑप्शन बी, ढालभूम के बथुड़ी स्वयं को क्षत्रिय मानते हैं, ऑप्शन बी भी सही है। ऑप्शन सी, भौतिक लक्षण के आधार पर ये प्रोटो ऑस्ट्रेलॉयड समूह में रखे हैं, रखे जाते हैं, ऑप्शन सी भी सही है। तो इसका जो आंसर हो, होगा वो ऑप्शन डी। तो 132 का जो आंसर है वो डी। और ये जो बथुड़ी जनजाति है वो jharkhand की एक अल्पसंख्यक जनजाति है जो स्वयं को जनजाति नहीं मानती है, वे ये खुद को जनजाति नहीं मानती है। Question number 133, क्वेश्चन नंबर 133, अंगनई क्या है? तो ये जो अंगनई है वो एक प्रकार का गीत है जो कि स्त्रियों के द्वारा गाया जाता है। तो 133 का answer A. Question number 134, Jadupatiya शैली किस जनजाति की सर्वाधिक मशहूर लोक चित्रकला शैली है? ये क्वेश्चन पिछले बार आया था तो ये आप लोग को पता ही होगा। तो ये संथाल का सर्वाधिक मशहूर लोक चित्रकला शैली है। और ये लोग अपनी भाषा में क्या कहते हैं? ये लोग अपनी भाषा में जादू कहते हैं। तो 134 का answer A. Question number 135, Chandi पर्व कब मनाया जाता है? तो ये जो चांडी पर्व है वो माघ माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है और यह जो पर्व है वो उरांव जनजाति द्वारा मनाया जाता है और इस पर्व में महिला भाग नहीं लेती है, इस चीज को याद रखिएगा। तो 135 का answer A. Question number 136, Sadri, Angika और नागपुरी भाषाएं जो झारखंड में बोली जाती है वह किस भाषा परिवार से है? तो ये किस भाषा परिवार से है? इंडो आर्यन भाषाएं। तो 136 का answer B. Question number 137, 50 गीतों की पुस्तक कुढ़ू डंडी के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार कौन है? बिहारी लकड़ा। तो 137 का जो आंसर है वो B. Question number 138, the Mundas and their country किसने लिखी है? तो ये जो बुक है वो शरत चंद्र राय ने लिखी है। तो 138 का जो आंसर है वो ए। क्वेश्चन नंबर 139, झारखंड में रजरप्पा किस नदी पर स्थित है? तो ये जो रजरप्पा मंदिर है वो दामोदर और भैरवी नदी पर स्थित है। तो 139 का आंसर डी और ये रामगढ़ जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 140, सिमडेगा जिले के साथ निम्न में से किस राज्य की सीमाएँ स्पर्श करती है? अगर इस तरह का जो क्वेश्चन आपको अगर प्रैक्टिस सेट में मिलता है तो आप झारखंड का मैप को अच्छे से देखिएगा और देख के प्रैक्टिस कर लीजिएगा कि कौन सा जिला किस राज्य को या फिर कौन से जिले किस जिले से अपना, अ, सीमाएँ लगाती है। तो 140 का जो आंसर होगा वो डी। सिमडेगा जिला है वो ओडिशा और छत्तीसगढ़ से अपना सीमाएँ लगाती है।
और ये जो सिमडेगा जिला है वो jharkhand का इक्कीसवें जिले के रूप में आया था। क्वेश्चन नंबर 141, jharkhand के किस मंदिर में हिमाचल की ज्वाला जी मंदिर से लाकर अखंड ज्योति स्थापित करने की मान्यता है? तो वो कौन सा है? शक्ति मंदिर, जो कि धनबाद में है। तो 141 का answer A. Question number 142, Jharkhand सरकार ने बालिकाओं के ड्रॉप आउट को रोकने के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की है? तो कौन सी योजना प्रारंभ की है? मुख्यमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना। और तो 142 का जो आंसर होगा वो बी। क्वेश्चन नंबर 143, गोकुल ग्राम विकास योजना का आरंभ कब हुआ था? तो गोकुल ग्राम विकास योजना की शुरुआत 1 अप्रैल 2002 को इस 2002 ईस्वी को की गई। तो 143 का answer A. Question number 144, निम्न में से किसने 2010 में राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता था? तो किसने जीता था? तो दीपिका कुमारी। तो 144 का जो आंसर है वो बी। और दीपिका कुमारी को 2016 ईस्वी में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 2016 में पद्मश्री पुरस्कार मिला था और 2009 में इनको अर्जुन अवार्ड दिया गया था। ये दोनों चीजों, चीज को याद रखिएगा। क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान संथाल विद्रोहियों ने किसने संपर्क कर उन्हें विद्रोह के लिए प्रेरित किया था? तो शेख भिखारी। तो 145 का जो आंसर होगा वो बी। और शेख भिखारी का जो जन्म हुआ था वो 1819 ईस्वी में खुदिया गांव में हुआ था, जो रांची के ओरमांझी में है। और इनको 8 जनवरी अठारह सौ अंठावन ईस्वी को चुट-, चुटुपालू घाटी में वृक्ष पर लटकाकर फांसी दी गई थी। अब क्वेश्चन नंबर 146, jharkhand आंदोलन के अग्रणी नेता दिसोम गुरु शिबू सोरेन का जन्म कब हुआ था? तो शिबू सोरेन का जो जन्म हुआ था वो 1942 ईस्वी में हुआ था। और इनका जो जन्म हुआ है नेबरा, नेबरा गांव रामगढ़ में हुआ था। और ये शिबू सोरेन jharkhand के 3 बार मुख्यमंत्री बने थे। क्वेश्चन नंबर 147, ललित मोहन राय ने सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में किस देश के तत्कालीन राष्ट्रपति को उनका रेखाचित्र भेजा था जिस पर उन्हें बधाई पत्र भी प्राप्त हुआ? तो वो अमेरिका, तो अमेरिका के राष्ट्रपति को। तो 147 का जो आंसर होगा वो ए।
Question number 148, question number 148, ऊर्जा गंगा जगदीशपुर हल्दिया गैस पाइपलाइन jharkhand के किस जिले से नहीं गुजरती है? तो ऑप्शन के अनुसार क्या होगा? पश्चिमी भी सिंहभूम से वो नहीं गुजरती है। तो ऑप्शन के अनुसार पश्चिमी सिंहभूम से नहीं गुजरती है। तो इसका जो आंसर होगा वो D. Question number one hundred number 149, Jharkhand budget 2022-23 में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराने हेतु किस जिले में मसलिया रानेश्वर मेगा लिफ्ट योजना की स्वीकृति दी गई है? तो किस जिले में दी गई है? दुमका जिले में दी गई है। तो 149 का answer B. Question number 150, Jharkhand की चकुलिया प्रखंड की रहने वाली सोफा हंसदा को उनके द्वारा संथाली भाषा में लिखी गई बाल साहित्य हाली मौन के लिए निम्न में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इनको जो पुरस्कार मिला है वो बाल साहित्य पुरस्कार 2021 मिला है। और किस पुरस्कार के लिए मिला है? तो हाली मौन, तो हाली मौन पुस्तक के लिए ये पुरस्कार मिला है। तो 150 का जो आंसर है वो बी है। ये सेट 10 था, आप इसको अच्छे से देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। और आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि जो भी स्टूडेंट इस प्रैक्टिस सेट को देख रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इस चैनल पे जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you.